अब बात करते हैं iPhone fourteen and fourteen like max की, प्रो सीरीज की बाद में बात करेंगे, पहले बात करते हैं iPhone fourteen and iPhone fourteen max की। बात करते हैं पहले स्क्रीन साइज की, क्योंकि सिक्स पॉइंट वन इंचेस की स्क्रीन साइज मिलने वाली है फोर्टीन में एंड फोर्टीन मैक्स में मिलने वाली है सिक्स पॉइंट सेवन इंचेस की। बैटरी कैपेसिटी डेफिनेटली भाई इसकी ज़्यादा होगी मैक्स की, फोर्टीन की आपको थोड़ी सी कम मिलेगी पर एक दिन पूरा निकाल देगी। एप्पल कहता है, ऐसा क्लेम एप्पल करता है, मैं नहीं करता डेफिनेटली। एंड एक दिन से थोड़ा ज़्यादा आपको यहाँ पे मिल जाएगा iphone 14 max में। बैटरी बैकअप काफ़ी अमेजिंग है, पिछली बार से ज़्यादा बढ़िया है। बात करें कुछ अपग्रेड की तो न्यू लॉक स्क्रीन है, नॉच ही देखने को मिलने वाला है। यार ये थोड़ा मेरे को कम लगा, मेरे को लगा कि नहीं यार यहाँ पे नॉच नहीं मिलना चाहिए, थोड़ा ज़्यादा मिलना चाहिए था, बट ये जो बेसिक रूमर निकल रहे आ रहे थे वो सारे सच है, तो डेफिनेटली नॉच आपको इसमें देखने को मिलेगा। उसके बाद बात करें इसमें यार आपको super retina X D R display मिलने वाला है, बारह सौ निट्स की लाइक ब्राइट डिस्प्ले के साथ, जो कि ओलेड पैनल है, एच डी आर सपोर्टेड। बात करें इसकी थोड़ी प्रोटेक्शन की तो यहाँ पे आपको सिरेमिक शील्ड मिलने वाली है, डस्ट रेजिस्टेंस है, वाटर प्रूफ है और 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 एरोस्पेस का ग्रेड का एल्यूमिनियम यूज हुआ है इसमें। फाइव कलर में आपको डिफरेंटली अवेलेबल होगा एंड मोर बैटरी लाइफ तो दोनों में ही देखने को मिलने लगी as compare to previous generation. बात करें तो हम सिंपली प्रीवियस जनरेशन से काफ़ी ज़्यादा बैटरी आपको देखने को मिलेगी, लाइक काफ़ी नहीं कह सकते, ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव परसेंट ज़्यादा बैटरी देखने को मिलेगी। वहीं पे बात करें परफॉर्मेंस की तो भाई परफॉर्मेंस में ए फिफ्टीन बायोनिक चिप ही आपको देखने को मिलने वाली है, जो कि है भाई हमारी five core G P U and six core C P U वाली जो आपको iPhone thirteen pro series में देखने को मिली थी। आ, हाँ ज़्यादा ठीक है यार, क्योंकि जिस प्राइस में आ रहा है ये प्राइस iPhone थर्टीन वाली है, बट iphone 14 में आपको iPhone थर्टीन pro की चिप मिल रही है, तो डेफिनेटली काफ़ी बढ़िया है, ये कह सकते हैं कि हाँ ठीक है। उसके बाद बात करें हम यार इसकी कुछ कैमरा Features की तो ट्वेल्व मेगापिक्सल का आपको मेन कैमरा रियर में मिलने वाला है। वहीं पे बात करें वन पॉइंट नाइन मैक्रोन का इसका सेंसर साइज है, तो ज़्यादा लाइट कैप्चर करेगा, ज़्यादा इंप्रूव्ड फोटो आएंगी। यहीं पे बात करें forty nine percent improved low light photo capture करेगा, यानी कि forty nine percent previous generation से ज़्यादा इंप्रूव्ड है इसका लो लाइट कैमरा। वहीं पे बात करें फ्रंट की तो फ्रंट में बारह मेगापिक्सल का वन पॉइंट नाइन अपर्चर के साथ F one point nine aperture वाला कैमरा मिलने वाला है, जहाँ पे थर्टी एट परसेंट इंप्रूव किया गया है लो लाइट कैप्चर को। एंड वहीं पे बात करें इसमें आपको ऑटो फोकस भी देखने को मिलने वाला है फ्रंट कैमरा में, तो काफ़ी अमेजिंग है। एंड बात करें इसमें आपको एक नई चीज़ भी देखने को मिलने वाली है, जो कि है फोटोनिक इंजन। लाइक इसमें आपको यार क्या बात करते हैं, सिंपली कैमरा में जितने बहुत सारे फ्रेम्स को कैप्चर करने के बाद एक ही फोटो में उन सारे के सारे फ्रेम्स को यूज़ करेगा एंड सबको भाई एक हिसाब से कंप्रेस करेगा, एंड जो फाइनल होगा ना सारे फ्रेम्स से मिलके बनेगी इमेज, वो काफ़ी ज़्यादा बेटर एज कम्पेयर टू जितने भी बात करें हम पहले वाले उनसे ज़्यादा बेटर देखने को हमको मिलने वाली है।
बात करें मोड एडवांस्ड वीडियो स्टेबलाइजेशन आपको इसमें देखने को मिलेगा, जिसको एप्पल नाम देता है एक्शन मोड। अब इसमें यार आपको काफ़ी ज़्यादा स्टेबल वीडियो मिलने वाली है एज कंपेयर टू गिम्बल को भी यूज़ करोगे ना तो भाई एप्पल तो सीधा गिम्बल से कंपेयर कर रहा है इसके एक्शन मोड को। मतलब इतनी ज़्यादा स्टेबलाइजेशन होगी जिसमें आप गिम्बल को भी पीछे छोड़ सकते हो, जिसमें आपको Dolby vision H D R का भी सपोर्ट देखने को मिलने वाला है। वहीं पे ये फाइव जी फ़ोन है जहाँ पे आपको ई सिम का सपोर्ट मिलने वाला है, जो कि ईजियर होगा प्रीवियस जनरेशन की, भाई ज़्यादा लफड़े नहीं होंगे, बिल्कुल ईजिली सेटअप कर सकते हो ई सिम को। वहीं पे यार आपको इसमें मल्टी ई सिम सपोर्ट मिलने वाला है, यानी कि एक से ज़्यादा ई सिम का यूज़ कर सकते हो, यानी कि ज़्यादा नंबर आप अपने एक ही फ़ोन में लगा सकते हो। एंड एक और इसमें खतरनाक बात है, अच्छा वो इंडिया में ये वाला फीचर तो नहीं आ रहा है कि भाई एप्पल ने कहा है कि यू एस में जितने भी iphone बिकेंगे अब उनमें आपको फिजिकल सिम ट्रे नहीं मिलने वाला है। इसका मतलब समझ सकते हो भाई, सिम ट्रे गायब कर दिया है। क्रैश डिटेक्शन इसमें भी आपको देखने को मिलने वाला है, जिसकी जो कि पॉसिबल होगा हाई डायनामिक रेंज के जायरोस्कोप से। वहीं पे डुअल कोर एक्सेलरोमीटर भी मिलने वाला है। और ऑटोमेटिकली यार भाई आपके एस ओ एस को और इमरजेंसी कॉन्टैक्ट्स को, मतलब S O S like emergency contact जो आपके सेव होंगे फैमिली मेम्बर्स की या फिर जो भी कह सकते हो, उन सबको सेंड करेगा मैसेज एंड आपके मेडिकल सपोर्ट का अरेंजमेंट करेगा कैसे भी लाइक सेंड करके एस ओ एस। उसके बाद इसमें आपको मिलने वाला है इमरजेंसी ओ एस सैटेलाइट की मदद से। ये कैसे काम करेगा मैं बताता हूँ। सैटेलाइट यार हमारे जो ग्राउंड होता है ना उससे बहुत ऊपर रहती है, काफ़ी ज़्यादा ऊपर डिस्टेंस पे रहती है, बट हम उसे कांटेक्ट नहीं कर सकते क्योंकि उनकी फ्रीक्वेंसी और बैंडविड्थ होती है ना जो बहुत ही अलग होती है, जो कि नॉर्मली एक फ़ोन से तो डेफिनेटली हम कनेक्ट नहीं कर पाते। उसके लिए यार काफ़ी ज़्यादा बल्कि सिस्टम चाहिए होता है, बट हमें वो नहीं चाहिए होता, काफ़ी एंटीना का जुगाड़ करना पड़ता है। बट एप्पल ने भाई कुछ क्रिएट किया है एंड सॉफ्टवेयर वगैरह सिस्टम को जोड़ा है एंड उसे भाई पॉसिबल कर दिया है। एंड उसमें भाई आपको एप्पल ने एक ऐसा सॉफ्टवेयर बनाया है जिससे भाई आपकी जो सैटेलाइट है, आपको पता नहीं है भाई किधर है सैटेलाइट, आप देख नहीं सकते, शायद इधर हो या उधर भी हो सकती है या उधर भी हो सकती है, मतलब किधर भी हो सकती है। सो एप्पल ने सॉफ्टवेयर ऐसा डेवलप किया है जिसमें आपको भाई बताएगा कि जो सैटेलाइट है वो किस साइड है। सो सैटेलाइट की तरफ जैसे ही आप पॉइंट करोगे वहाँ पे भाई सैटेलाइट से आपका मोबाइल कनेक्ट हो जाएगा। वहाँ पे आप अपने एस ओ एस या एस एम एस को सेंड कर सकते हो, जहाँ पे लोकेशन भी आप सेंड कर सकते हो। बट ये एक अलग तरीके के मैकेनिज्म पे काम करता है जिसमें भाई हम अपने बड़े मैसेज को नहीं सेंड कर सकते, मतलब कर सकते हैं बड़े मैसेज को सेंड, बट इसको भाई ये थोड़े शॉर्ट होके आगे ट्रांसफ़र हो जाते हैं, आगे पहुंचते हैं तो वो शॉर्ट होके पहुंचते हैं एंड दोबारा से फिर वापस से पूरे हो जाते हैं। उसके बाद बात करें ये दो साल के लिए जितना भी इमरजेंसी वाला है ये दो साल के लिए फ्री मिलने वाला है आपको। दो साल के बाद आपको इसमें सब्सक्रिप्शन लेना पड़ेगा, तो डेफिनेटली यहाँ पे भी थोड़ा सा पे करना पड़ेगा आपको। iphone 14 की प्राइस की बात करें तो सेवन डबल नाइन यानी कि आठ सौ डॉलर के आसपास। नौ सितंबर से आप प्री ऑर्डर कर सकते हो, सत्रह सितंबर को अवेलेबल हो जाएगा। बात करें प्लस वेरिएंट की तो प्लस वेरिएंट आपको भाई एट डबल नाइन में मिलने वाला है, यानी कि नौ सौ डॉलर के आसपास।
वहीं पे आप इसे ऑर्डर कर पाओगे सात अक्टूबर से। तो अक्टूबर में ऑर्डर कर पाओगे तो डेफिनेटली काफ़ी टाइम है अभी तो अवेलेबल होने में, तो डेफिनेटली काफ़ी अभी आपके पास ऑप्शंस भी हैं एंड आप काफ़ी देख सकते हो, रिसर्च कर सकते हो। बात करें प्रो सीरीज़ की, iPhone fourteen pro series भाई ये काफ़ी सही है। स्ट्रॉन्ग सर्जिकल ग्रेड की स्टेनलेस स्टील से बना हुआ है, ceramic shield, water resistance, sand resistance, चार कलर में अवेलेबल है। Thirty percent less area and peel design मिलता है, लाइक पील शेप्ड डिजाइन मिलता है। सो, जो पील शेप्ड नॉच है ना उसको डायनामिक आइलैंड कह के बोला गया है। इन शॉर्ट डायनामिक आइलैंड इसलिए बोला गया क्योंकि भाई आपको यहाँ पे डेफिनेटली जो पील शेप्ड है वो छोटा सा एक नॉच टाइप है ना, जो पील शेप्ड डिजाइन, वो भाई अलग अलग सिनेरियोज में अलग अलग शेप चेंज करेगा अलग अलग जगह पे। जैसे कि आप फेस अनलॉक करते हो तो अपनी शेप चेंज करेगा, एक्सपेंड करेगा, वापस से कंप्रेस हो जाएगा, वापस से जितना पील शेप्ड है वहां पे करेगा। एंड प्रोक्सिमिटी सेंसर वो पीछे की तरफ यूज़ किए गए हैं कैमरा के पीछे, मतलब बैक पीछे नहीं, रियर साइड में नहीं कह रहा मैं, फ्रंट में ही कैमरा के पीछे प्रॉक्सिमिटी सेंसर यूज़ किए गए हैं। सो भाई यार काफ़ी बढ़िया तरीके की यार हाई एडवांस लेवल की इंजीनियरिंग को यूज़ करके भाई वो सब पॉसिबल हो पाया है। थर्टी परसेंट नॉच कम कर दिया है क्योंकि नॉच को जब पील शेप्ड में लाया गया तो थर्टी परसेंट ज़्यादा स्क्रीन अब अवेलेबल है आपके वीडियोस या जो भी कंटेंट आप कंज्यूम करते हो उस सब के लिए। उसके अलावा भाई ये जो डायनेमिक आइलैंड वाला है ना, ये काफ़ी सही चीज़ है यार, काफ़ी बढ़िया काम आने वाला है। उसके बाद हम डिस्प्ले की बात करें तो भाई आपको इसमें मिलने वाली है सिक्स पॉइंट वन की प्रो में एंड प्रो मैक्स में सिक्स पॉइंट सेवन इंचज़ की डिस्प्ले मिलने वाली है, जो कि H D R sixteen hundred nits की ब्राइट डिस्प्ले होगी। Like same as pro display X D R जो डिस्प्ले होती है उसके तरह super retina X D R display कहेंगे इसे। एंड ये भाई काफ़ी अमेजिंग है। एंड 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 सबसे खतरनाक बात मैंने आपको बताई थी कि भाई हमारी जो वॉच है उसमें टू थाउजेंड निट्स की ब्राइटनेस है, वहीं पे भाई iphone की इस सीरीज प्रो सीरीज में आपको आउटडोर में टू थाउजेंड निट्स की ब्राइटनेस तक लाइक अब एक्सटेंड कर देता है ब्राइटनेस को, यानी कि दो हज़ार निट्स की पहला मोबाइल ऐसा हो जाता है जिसमें दो हज़ार निट्स की ब्राइट डिस्प्ले मिलने वाली है। काफ़ी अमेजिंग फीचर एंड डेफिनेटली बहुत ही काम का है। नई लॉक स्क्रीन मिलने वाली है जहाँ पे नए नए विजेट्स होते हैं वो देखने को मिलने जाएंगे आपको। काफ़ी सारे इंटरेक्टिव एंड हेल्थ लाइक जो सिस्टम रहता है वो सब आपको वो लॉक स्क्रीन पे देखने को मिल जाएगा। Privacy on the top notch रहती है हमेशा, ऑलवेज ऑन डिस्प्ले देखने को मिलेगा, जिसके रूमर्स निकल रहे थे कि ऑलवेज ऑन डिस्प्ले मिलेगा ही मिलेगा। वन हर्ट्ज की मिनिमम लाइक वन हर्ट्ज तक डिस्प्ले जा सकती है आपकी लो पावर मोड में। एंड वहीं पे L T P O technology है भाई, उससे आपकी स्क्रीन डिम भी हो सकती है, डिम हो जाती है लाइक पावर सेव करने के लिए। एंड बात करें इसमें आपको ए सिक्सटीन बायोनिक चिप मिलने वाले जो कि फोर्टीन फोर्टी परसेंट फास्टर कम है अगर नॉर्मली कॉम्पिटिशन से बात करें, जहां पे एप्पल ने अपने कॉम्पिटिशन का नाम नहीं बताया पर डेफिनेटली वो क्वालकॉम है। एंड क्वालकॉम की Snapdragon eight gen one plus जो चिप है वही उससे कंपेयर किया होगा डेफिनेटली, सो उससे फोर्टी परसेंट ज़्यादा फास्टर है। वहीं पे बात करें हम इसमें आपको सिक्स कोर सी पी यू मिलने वाला है जिसमें दो high core like high performance core मिलने वाले हैं एंड चार हाई एफिशिएंसी कोर मिलने वाले हैं। सो, जो high like high performance core है वो हाई एंड टास्क करते हो, लाइक गेमिंग वगैरह करते हो तो उसमें काम आएंगे।
चार हाई एफिशिएंसी कोर हैं, वो आपके डेली टास्क में काम आएंगे, लाइक सिंपल जो डेली आप वर्क करते हो। और उसके अलावा भाई ये एक अमेजिंगली बैटरी को डिलीवर कर लेंगे, लाइक ज़्यादा बैटरी को डिलीवर कर पाएंगे ए सिक्सटीन बायोनिक चिप से, क्योंकि दोनों ही अलग अलग हो गए, परफॉर्मेंस के लिए अलग, हाई एंड डिवाइस के लिए अलग, एंड जो normal day to day work होते हैं उनके लिए अलग यूज़ होगा। तो डेफिनेटली ज़्यादा बैटरी और डिलीवर कर पाएगा iphone. उसके बाद बात करें हम आपको इसमें न्यूट्रल इंजन सिक्सटीन कोर का मिलने वाला है, जिसमें आपको भाई सत्रह ट्रिलियन ऑपरेशन पर सेकंड करने की क्षमता है या फिर कैपेबिलिटी कह सकते हैं for amazing photo. Like photo लेते हो ना तो सत्रह ट्रिलियन ऑपरेशन एक सेकंड में कंप्लीट कर सकता है, प्रोसेस कर सकता है ये। डिस्प्ले इंजन की बात करें तो ये भाई डिस्प्ले इंजन बेसिकली सिर्फ डिस्प्ले के लिए है, लाइक डिम और डायनेमिक आइलैंड और वन हर्ट्ज की डिस्प्ले तक पहुंचने के लिए डिस्प्ले इंजन का यूज़ होगा, जो कि ए सिक्सटीन के अंदर ये सब कंपोनेंट्स, तो एक एक करके मैंने थोड़ा अलग से बता दिया। कैमरा की बात करें तो कैमरा अड़तालीस मेगापिक्सल का मिलता है, जो कि भाई हाँ बहुत ज़्यादा प्रिडिक्टेड था, क्योंकि इतने सालों से लाइक बारह मेगापिक्सल से काम चल रहा था, बट अड़तालीस मेगापिक्सल अब आपको देखने को मिल जाएगा फाइनली। फोर्टी ट्वेंटी फोर एम एम की फोकल लेंथ आपको देखने को मिलने वाली है। उसके अलावा न्यू सेंसर मिलने वाला है ग्रुप्स, लाइक इस सेंसर में मैं बताता हूँ आपको अड़तालीस मेगापिक्सल का, तो चार पिक्सल्स को मिला के एक जब पिक्सल बनेगा तो वो ज़्यादा लाइट को कैप्चर करेगा एंड बेटर फोटोग्राफ आएगी। अल्टीमेटली रिजल्ट तो बेटर फोटोग्राफी है। सो डेफिनेटली चार पिक्सल मिलके एक बड़े क्वाड पिक्सल को यार लाइक ओरिजिनेट करेंगे एंड वहाँ पे ज़्यादा लाइट को कैप्चर करके ज़्यादा बेटर फोटो को डिलीवर करने वाले। काफ़ी अमेजिंग, बहुत ही बढ़िया यार, नेक्स्ट लेवल टेक्नोलॉजी यूज़ करके यहाँ पे बढ़िया फोटो को एनहेंस किया जा रहा है ऊपर। उसके बाद बात करें हम अल्ट्रा वाइड सेंसर की, तो उसमें तीन लाइक थ्री टाइम्स ज़्यादा इंप्रूव किया गया है प्रीवियस जनरेशन से। मैक्रो लेंस को इंप्रूव किया है two times. Pro res action modes and cinematic mode काफ़ी सही मिलने वाले हैं एंड काफ़ी ज़्यादा अपग्रेड किया गया है इनको भी। वहीं पे यार आप इसमें four K twenty four F P S तक की वीडियो को रिकॉर्ड कर सकते हो। उसके अलावा बात करें प्राइस की, तो iphone 14 pro भाई आपको मिलने वाला है ट्रिपल नाइन डॉलर में। एंड सबकी यार आपको प्राइस जो इंडियन प्राइस होगी डेफिनेटली कमेंट्स में बता दूंगा, कमेंट्स पढ़ के जाना ही जाना, दोबारा से मैंने रिमाइंड करा दिया आपको। प्री ऑर्डर नौ सितंबर से कर सकते हो एंड अवेलेबल हो जाएंगे सोलह सितंबर को। सोलह सितंबर को आप जाके लेके ही आ सकते हो, डायरेक्टली बाय कर सकते हो। iphone 14 pro max मिलने वाला आपको टेन डबल नाइन में डॉलर में। सो, भाई यही था सब कुछ आज का एंड डेफिनेटली भाई आप समझ गए होंगे पूरे के पूरे Apple event को मैंने इसी वीडियो में एक्सप्लेन कर दिया। नेक्स्ट वीडियो में मैं भाई सेपरेटली बताऊंगा आपको iPhone, वॉच एंड एयरपॉड्स के बारे में। इस वीडियो को यहीं रखते हैं एंड I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होती तो यार वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।